हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आप सभी का पुनः आज के इस न्यू वीडियो में, जिसमें हम आज एक नए टॉपिक के बारे में चर्चा करेंगे और वो टॉपिक है करिकुलम एडॉप्टेशन, जिसे हम कहते हैं पाठ्यक्रम अनुकूलन। इससे पहले अनुकूलन, परिमार्जन, समायोजन, इन सब का वीडियो बनाया जा चुका है। अनुकूलन के प्रकार का भी वीडियो बनाया जा चुका है, आप उन्हें भी आप ज़रूर देखें एक बार। अगर चैनल में नए हैं तो आप विजिट करें। Special education, inclusive education and disability related बहुत से कंटेंट अवेलेबल हैं जो किसी भी प्रकार के एग्ज़ाम के लिए उपयोगी हैं एंड कोर्सेज के लिए भी उपयोगी हैं। लगभग सभी डिसेबिलिटीज़ का वीडियो बना दिया गया है, अगर कोई रह गया है तो आप ज़रूर कमेंट करें, उसकी भी बन जाएगी। तो चलिए आज का हम आ, कोशिश करते हैं समझने की पाठ्यक्रम अनुकूलन को। सबसे पहले पाठ्यक्रम को समझते हैं एक दो लाइन में कि पाठ्यक्रम एक संपूर्ण अनुभव है जिसे विद्यार्थी प्राप्त करके व्यक्तिगत, सामाजिक और देश के लिए अपना योगदान देता है, जहाँ पर केवल मानसिक ही नहीं बल्कि सामाजिक, सांस्कृतिक, भौगोलिक एवं अन्य सभी स्थितियाँ उसको पता हो जाती हैं, क्योंकि पाठ्यक्रम में सब कुछ समाहित है। एक शिक्षक सब कुछ जोड़ करके विद्यार्थी को प्रोवाइड करता है, इसलिए पाठ्यक्रम एक ऐसी धुरी है जिसमें शिक्षक और शिक्षार्थी मिलकर समाज के, देश के, स्वयं के उद्देश्यों की पूर्ति करते हैं। अब पाठ्यक्रम अनुकूलन क्या है, इसके बारे में चर्चा करेंगे। देखिए, पाठ्यक्रम अनुकूलन का मतलब है पाठ्यक्रम से जुड़े हुए जितने भी घटक हैं उनकी प्रक्रियाओं में कुछ जोड़ देना, कुछ घटा देना, कुछ ऐसे तरीके अपनाना जिनसे वो विद्यार्थियों के लिए, पढ़ने वाले लर्नर के लिए अनुकूलित हो जाए, उनके अनुसार हो जाए। वास्तव में यही पाठ्यक्रम अनुकूलन है। इसमें कौन-कौन से ऐसे घटक होते हैं उनके बारे में हम जानते हैं, जिनमें सबसे पहला है शिक्षक, विद्यार्थी, learning environment, teaching methods, teaching techniques, जो शिक्षण विधियाँ होती हैं, जो शिक्षण के तरीके होते हैं, शिक्षण तकनीकियाँ होती हैं, जो शिक्षण रणनीतियाँ होती हैं, मूल्यांकन होता है एक घटक।
ये सब क्या है? ये सब पाठ्यक्रम से संबंधित हैं, पाठ्यक्रम से सब जुड़े हुए हैं। हमारी जितनी शिक्षण नीतियाँ हैं, जितने आयोग हैं, जितने चीज़ें बनती हैं जो हमारे एजुकेशन को प्रमोट करते हैं, विभिन्न प्रकार के करिकुलम फ्रेमवर्क बनते हैं, ये सब हमारे पाठ्यक्रम से जुड़े हैं। जिसमें हम सबसे पहले चर्चा करेंगे कि लर्निंग एनवायरनमेंट की, अधिगम वातावरण की, जिसे आप क्लासरूम कहते हैं, जिसे हम क्लासरूम कहते हैं, कक्षा कहते हैं, जहाँ पर विद्यार्थी रह करके अपना सर्वांगीण विकास करने की कोशिश करता है, अपने विभिन्न पक्षों का विकास करके स्वयं का, समाज का, देश का विकास करने की कोशिश करता है। वहाँ पर एडॉप्टेशन किन किन चीज़ों में करनी चाहिए। हम जानते हैं कि हमारी जो क्लास है वो डाइवर्स है, एकदम विविध है, एक जैसी बिल्कुल नहीं है। चाहे भले ही क्यों ना एक ही वर्ग के बच्चों को ले लिया जाए तो उनमें सोचने समझने का और अन्य चीज़ों में अंतर दिखने लगेगा। और हमारी क्लास इतनी डाइवर्स है कि हर चीज़ें शामिल हैं, चाहे वो संस्कृति हो, चाहे वो भाषा हो, चाहे अलग-अलग पहनावे के तौर तरीके से आने वाले बच्चे हों, चाहे अलग-अलग भौगोलिक स्थिति हो, हमारे दिव्यांग बच्चे भी उसमें शामिल होते हैं। इसलिए हमको क्लासरूम जो मैनेजमेंट है वो भी बेहतर करना पड़ता है। कई बार आप देखते होंगे कि मान लीजिए दिव्यांग में ऐसा कोई बच्चा है जो सेरेब्रल पॉल्सी है, ऐसा कोई बच्चा है लोकोमोटर जो इस स्थिति में है कि ज़्यादा मूव नहीं कर पाता, उसके लिए कैसे एनवायरनमेंट देंगे? मान लीजिए कोई श्रवण बाधित बच्चा है तो उसको बीच में बैठाएँगे कि सबसे पीछे बैठाएँगे, या दृष्टिबाधित बच्चा है उसको आगे बैठाएँगे या पीछे बैठाएँगे। ये सब क्लासरूम मैनेजमेंट है, ये सब हमारे करिकुलम का पार्ट है। क्योंकि करिकुलम की प्रोसेस तब शुरू नहीं होती जब तक ये सब नहीं हो जाते। तो हमको क्लासरूम मैनेजमेंट को बहुत बेहतर करना चाहिए और क्लासरूम मैनेजमेंट और बेहतर हो जाता है जब आपस में जो पीयर्स होते हैं, जो सहपाठी होते हैं, उनमें भी बेहतर तालमेल हो। और ये काम शिक्षक बखूबी करता है और शिक्षक का काम है एक्सेप्टेंस, पॉजिटिव एटीट्यूड। क्लासरूम में ये सब बेहतर डेवलप करना है। एक दूसरे के प्रति जो एक्सेप्टेंस की भावना है, स्वीकार्यता की भावना है, ये बहुत ज़रूरी है।
तो लर्निंग एनवायरनमेंट को बेहतर करने के लिए ये सब चीज़ें बहुत ज़रूरी है। इससे पहले जो हमारा एडमिशन प्रोसेस होता है उसमें भी नॉन डिस्क्रिमिनेशन का प्रोसेस होना चाहिए, एक बेहतर जो बिहेवियर है वो होना चाहिए, तब जाके हमारे करिकुलम को फुलफिल किया जा सकता है, फुलफिल किया जा सकता है। फिर आते हैं टीचर, शिक्षक, जिनकी मुख्य विशेषता है कि वो एकदम टॉलरेंस बेस्ड रहें, ज्ञान, संस्कृति और समझ के खजाना हो, जिन्हें बेहतर बैलेंसिंग सिस्टम पता हो, विद्यार्थियों की स्थिति तक पहुँचने का तरीका पता हो, टॉलरेंस भरपूर हो, सहनशीलता भरपूर हो, तब जाकर के बेहतर एडाप्टेशन हो सकता है। ये शिक्षक का एडाप्टेशन है कि वो अपने किस तरीके के तरीके को इस्तेमाल करता है क्लासरूम को बेहतर करने के लिए, लर्निंग को बेहतर करने के लिए। एक टीचर में पॉजिटिव एटीट्यूड का होना बहुत ज़रूरी है, और अगर निगेटिव एटीट्यूड लेकर के क्लासरूम में जाते हैं तो कभी भी सक्सेस नहीं होंगे। And this is not fair, ये उचित भी नहीं। तो शिक्षक खुद अपने आप में एडॉप्टेशन करे, क्लासरूम में जाने से पहले खुद में एडॉप्टेशन करे, पढ़ाने से पहले खुद में एडॉप्टेशन करे, क्योंकि जब खुद में एडॉप्टेशन होगा ना तो विद्यार्थियों में भी वो झलकता है। एक काला रंग किसी दूसरी वस्तु को वो तब काला कर पाता है क्योंकि वो जब खुद पहले काला है, या लाल है, या पीला है, या हरा है, या कुछ भी है। इसलिए शिक्षक को खुद में एडॉप्टेशन करने की ज़रूरत होती है। ये करिकुलम ये बताता है क्या पढ़ना है, किससे पढ़ना है, कहाँ पढ़ना है, कौन पढ़ाएगा, कैसा एनवायरनमेंट होगा, सब बताता है। इसीलिए ट्रेन टीचर की ज़रूरत होती है। एक प्रशिक्षित शिक्षक, एक योग्य शिक्षक, एक अनुकूलित शिक्षक ही विद्यार्थियों को बेहतर नॉलेज, बेहतर ज्ञान दे सकता है। इसलिए एनवायरनमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा हम देखते हैं कि टीचिंग मेथड्स में कैसे हम एडॉप्टेशन करते हैं, जो शिक्षण विधियाँ होती हैं, आप जानते होंगे, पढ़ते ही होंगे, शिक्षण कौन-कौन सी रणनीतियाँ होती हैं, कैसे हम विद्यार्थियों को डील करते हैं, कैसे हम उन तक पहुँचते हैं। हमारा लेक्चर मेथड बढ़िया है या हमारा खोज विधि बढ़िया है या प्रॉब्लम सॉल्विंग मेथड बढ़िया है या डिस्कशन मेथड बढ़िया है, क्या अपनाएँ, कौन सा बढ़िया है।
इसके लिए हमें ये देखना पड़ता है कि हमारी क्लासरूम की जो डाइवर्सिटी सिस्टम है वो किस लेवल की है, क्योंकि कई बार हम क्लासरूम में जाते हैं तो जो हम तैयार करके आते हैं वो बिल्कुल नहीं मिलता, हमारा एनवायरनमेंट एकदम चेंज रहता है। दिव्यांग बच्चे भी बैठे रहते हैं, समाज के हर वर्ग के बच्चे बैठे रहते हैं, पूरा इंक्लूसिव सिस्टम रहता है। तो वहाँ पर कैसे एडॉप्टेशन करेंगे ये भी पहले सोचना पड़ेगा। इन सब के लिए मैं बीच में बताना चाहूँगा कि जो तीन फेजेस होते हैं टीचिंग के, pre active phase of teaching, interactive phase of teaching and post active phase of teaching. कि शिक्षण से पहले जो शिक्षक का एक्टिवनेस है, जो उसकी गतिविधि है, वो ये तय करती है कि क्लासरूम कैसा होगा, क्लासरूम कितना बेहतर होगा, किस तरीके से वो सीख पाएगा, किस तरीके से वो जान पाएगा। वो पहले ही तय कर लेता है कि क्या टॉपिक पढ़ाना है, एग्जाम्पल्स कैसे देने हैं, किस तरीके से डील करना है, किस तरीके से उनको पढ़ाना है, कैसे किस तरीके से व्याख्यान देना है। और फिर जाकर के इंटरेक्टिव फेज ऑफ टीचिंग आता है, जिसमें इंटर कर जाता है और एक्टिव हो जाता है टीचर। उसमें विभिन्न प्रकार के तामझाम करता है। तामझाम का मतलब है विभिन्न प्रकार के सवाल करता है, विभिन्न तरीकों से पढ़ाता है, विभिन्न मेथड्स का यूज करता है। और फिर post active phase of teaching पढ़ा के जब चला जाता है, that is the role कि वो भी एक भूमिका है कि हम जो पढ़ा चुके हैं क्या वो ठीक था, क्या हम और ऐसे कर सकते थे तो और बेहतर हो जाता। शायद हम ऐसा नहीं सोच पाते। ये बहुत बड़ा वैल्यूज़ है जो एक, एक बेहतर एबल या ट्रेन या बैलेंसिंग या एडॉप्टेबल जो टीचर होता है उसके लिए बहुत ज़रूरी है। एक वैल्यूएबल टीचर के लिए बहुत ज़रूरी है एंड वैल्यूएबल सोसाइटी को बनाने के लिए बहुत ज़रूरी है। हम देखते हैं कि दो तीन घंटे में मूवी ख़त्म हो जाती है, बोलते हैं बहुत बढ़िया है, लेकिन आप जानते हैं कि दो तीन साल लगते हैं उसको बनाने में। तो हमको चालीस पैंतालीस मिनट की क्लास पढ़ाने के लिए क्या हमको ज़रूरत नहीं है पहले से तैयारी करके आने की? हमको अपने पढ़ाने के तरीके में एडॉप्टेशन करने की, अनुकूलन करने की, खाना पूर्ति करने तो जाना नहीं है, हम देश का भविष्य बनाने जा रहे हैं, तो हमें एडॉप्टेशन करना पड़ेगा, उसमें अनुकूलन करना पड़ेगा। कई बार मटेरियल्स लेके जाना पड़ता है। आपने कई बार देखे होंगे, एक तरीका देखा होगा, वन टीच वन असिस्ट, ये भी एक मेथड होता है। एक पढ़ाएगा और एक असिस्ट करेगा।
कि जिस समय मैं पढ़ा रहा हूँ, मान लीजिए कि कोई असिस्टेंट है तो वो आएगा, वो मॉडल दिखाएगा, जब जब ज़रूरत पड़ेगी वो एक्टिवेट होगा, पहले से सब तय होता है एंड अकॉर्डिंग टू नीड भी होता है। तो एडॉप्टेशन ये भी है। टीचिंग प्रोसेस में कैसे एडॉप्टेशन करते हैं, हम कई बार देखते हैं कि हम पढ़ा रहे होते हैं और जैसे पाते वैसे पढ़ाते रहते हैं, बस विद्यार्थियों के समझ में आए चाहे ना आए। पढ़ाते समय क्लासरूम में सवाल करना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि जब आप सवाल करते रहते हैं तो विद्यार्थी एक्टिव रहते हैं और एक से सवाल करने का मतलब है पूरी क्लास जनरेट हो जाती है। कई बार देखते हैं क्लासरूम में ये प्रोसेस होता ही नहीं है। ये भी एडॉप्टेशन करने की ज़रूरत है। हमको केवल मेथड ही नहीं चूज कर लेना, उस मेथड्स की जो प्रोसेस है ना, उस प्रोसेस को भी एडॉप्ट करना है। कई बार विद्यार्थी सवाल करना चाहता है, हम उसको मना कर देते हैं, लास्ट में करना सवाल, हो सकता है बाद में भूल जाए वो, आपने जिज्ञासा को ही दबा दिया। तो क्लासरूम का मतलब ही होता है एक्टिवनेस होना चाहिए, और एक्टिवनेस केवल टीचर में नहीं, स्टूडेंट्स में भी चाहिए। और दोनों का जो अंडरस्टैंडिंग है, जो दोनों का कनेक्शन है, वो बेहतर होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए। तब जाकर के वो सीख लेते हैं, तब जाकर के बेहतर लर्निंग हो पाती है, एक बेहतर एडॉप्टेशन हो पाता है। और ये सब प्रक्रिया हम इंक्लूसिव सिस्टम को बेहतर करने के लिए करते हैं। हमारा उद्देश्य है कि जो हमारे समाज के उद्देश्य हैं, जो हमारे देश के उद्देश्य हैं, उनको पूरा करना, और उनको पूरा हमारे शिक्षण संस्थान कर रहे हैं और करते हैं। और अगर नहीं कर रहे हैं, नहीं करते हैं, तो इसका मतलब कि जो जिम्मेदारी एक शिक्षक को मिली है, एक विद्यार्थी को मिली है, वो मूल्यों के तरीके से बिल्कुल भी एक्टिव नहीं है उनमें। हम बहुत सारे टेस्ट लेते हैं, सवाल करते हैं। हमने मौखिक रूप में सवाल कर लिया, हमारे क्लासरूम में बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो बिल्कुल भी समझते नहीं हैं मौखिक भाषा को, तो हमें क्या करना होगा, विजुअल देना पड़ेगा क्वेश्चन। साइन लैंग्वेज में पूछ सकते हैं अगर श्रवण बाधित बच्चे हैं, या लिखित रूप में कोई चार्ट पेपर बना के ले आए और दिखा दे। बहुत सारे तरीके अपनाने पड़ते हैं एडॉप्टेशन करने के लिए, बेहतर लर्निंग के लिए। इसके बाद देखते हैं कि हम टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं कि हम किस चैनल से बेहतर, अ, जो लेक्चर है डिलीवर कर सकते हैं, कंटेंट डिलीवर कर सकते हैं। कई बार देखते हैं कि हम प्रोजेक्टर का इस्तेमाल कर लेते हैं, इसलिए टीचर्स को टेक्नोलॉजी का यूज करना भी आना चाहिए। कई बार हम वीडियो दिखाते हैं, लेकिन वीडियो क्या कंटेक्चुअल है कि नहीं, हम कई बार रेफरेंस लेते हैं वीडियो का, लेकिन वास्तव में कंटेक्चुअल होना बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखते हैं जो मूल्यांकन की प्रक्रिया होती है, इसमें भी एडाप्टेशन की ज़रूरत पड़ती है। विद्यार्थियों को अधिक टाइम देने की ज़रूरत पड़ती है। विद्यार्थियों से जब सवाल करते हैं तो वो किस भाषा में जवाब देगा, ये भी हमको एडाप्टेशन की प्रक्रिया में देखना पड़ता है। और अगर ऐसा नहीं करते तो बेकार है। हम ये नहीं कह सकते कि हमने रूल रेगुलेशंस बना दिए हैं, विद्यार्थी ही नहीं सक्षम है तो हम क्या करें, यानी कि हम गलत हैं। हमें वैसा सिस्टम बनाना चाहिए जो एक्सेसिबल हो, और अगर एक्सेसिबल नहीं है तो इसका मतलब आपका सिस्टम बेकार है। हर चीज़ में परिवर्तन लाया जा सकता है। इसलिए टीचिंग करते समय जो करिकुलम एडाप्टेशंस के सारे प्रोसेस हैं या जो घटक हैं, इसमें हमारे एजुकेशन पॉलिसीज़ भी शामिल होती हैं। इसमें हमारे विभिन्न जो प्रशासक होते हैं वो शामिल होते हैं। केवल टीचर ही नहीं होता, क्योंकि टीचर किसी चीज़ को डिलीवर करता है, कोई कंटेंट कहीं से आया है, करिकुलम जो बना है। कई बार हमारे कंटेंट बहुत बड़े होते हैं, हम उनको छोटे करना पड़ता है। कई हमारे हमारे गोल जो होते हैं बहुत बड़े होते हैं, उनको कई बार छोटे करना पड़ता है। कई बार बदलना पड़ता है, कई बार करेक्शन करना पड़ता है। ये सब क्या है? ये एडाप्टेशन है। हम देखते होंगे कि क्लासरूम में ह्यूमर नहीं डालते हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है। 45 मिनट की क्लास है, बच्चे बोर होने लगते हैं, इसलिए रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़ एक दो मिनट की कर लेनी चाहिए। मनोरंजनात्मक का मतलब ये नहीं होता है कि कोई जब तक खेल कूद का सामान ना आ जाए तब तक नहीं होता रिक्रिएशनल एक्टिविटीज़। वो तब भी होती हैं आपके शब्दों से, आपके बातों से। कुछ ऐसी एक्टिविटीज जो एक दो मिनट की ह्यूमर डाल दें तो विद्यार्थियों को खुश कर दें। खुश करने का मतलब होता है वो रिलैक्स हो जाए, वो टेंशन महसूस ना करे। टॉपिक बड़ा है, टॉपिक क्रिटिकल है, लेकिन जब एक शिक्षक देखता है कि विद्यार्थियों के चेहरे कैसे हैं, विद्यार्थियों किस तरीके से विद्यार्थी समझ नहीं पा रहे हैं, तो पढ़ाने के लिए बीच-बीच में कुछ ऐसी नुक्स छोड़ देना है, कुछ ऐसे तरीके छोड़ देना है जो विद्यार्थी हंसें। हंसने से बोझ हल्का हो जाता है, टेंशन खत्म हो जाती है। कुछ सवाल जो विद्यार्थियों से मनोरंजनात्मक कर लेने चाहिए। हम ऐसा टॉपिक पढ़ा रहे हैं, पूछ लो किस तरीके से पढ़ना पसंद है, यह शिक्षक का भी काम है। तो ऐसे करिकुलम में जितने भी अडॉप्टेशंस प्रोसेस हैं वो सब करने चाहिए। जितने भी रणनीतियाँ हैं, हमारा जो एक बॉन्डिंग है विद्यार्थी से, अगर उसमें भी नहीं है बेहतर एडॉप्टेशन तो भी बेहतर लर्निंग नहीं हो सकती है। क्योंकि हम ये सब कर किस लिए रहे हैं? लर्निंग को इंक्रीज़ करने के लिए, लर्निंग आउटकम्स को बेहतर करने के लिए। और ये लर्निंग आउटकम्स बेहतर होगा तो जो फ्यूचर हैं, जिन्हें हम विद्यार्थी कहते हैं, वो देश के लिए काम आएँगे। वैल्यू, वैल्यूज़ जो होते हैं, मूल्य जो होते हैं, उनमें हमें अडॉप्टेशन करने की ज़रूरत पड़ती है। तो कई बार हमें डायरेक्ट जुड़ना पड़ता है, डायरेक्ट एक्टिविटी करनी पड़ती है। कई बार हमें विभिन्न प्रकार के ड्रामा, विभिन्न प्रकार के कल्चरल एक्टिविटीज अपनानी पड़ती है विद्यार्थियों के लिए, विद्यार्थियों को शामिल करिए उसमें। कहते हैं कि अवसर प्रतिभा को निखारने का आधार है। अपॉर्चुनिटी दीजिए बच्चों, एडॉप्टेशन करिए। केवल टीचर ही रहे ऐसा ज़रूरी नहीं है। इसीलिए जो लर्नर सेंटर्ड करिकुलम होता है वो वास्तव में बेहतर करिकुलम माना जाता है। जो लर्नर सेंटर्ड टीचिंग प्रोसेस होता है वास्तव में वही बेहतर होता है, और वो डेमोक्रेटिक अंदाज में होता है, ऑटोक्रेटिक सिस्टम में नहीं होता। डेमोक्रेटिक जहाँ पर बोथ प्रोसेस एकदम एक्टिवनेस होता है, एकदम पॉजिटिविटी बेस्ड, एकदम टॉलरेंस बेस्ड होता है, एकदम बैलेंसिंग होता है, तब जाके लगता है कि हाँ टीचिंग हुई है। केवल किताबी भाषा पढ़ा देना, किताब में लिखी हुई चीज़ें बता देना बिल्कुल ठीक नहीं। आप देखते हैं कि जो हमारे करिकुलम फ्रेमवर्क बनते हैं, एनसीएफ जिन्हें हम कहते हैं, और टीचर एजुकेशन में एनसीएफटीई बनता है, जो national curriculum framework for teacher education, ये सब क्यों बनते हैं? ये वास्तविकता को शो करते हैं, कैसे होना चाहिए, क्या होना चाहिए। ये जो दस्तावेज हैं, ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं, ये बताते हैं कि विद्यार्थियों को व्यवहारिकता से जोड़िए, मूल्यों से जोड़िए, संस्कृति से जोड़िए, संस्कृति का संरक्षण कैसे हो इनसे जोड़िए, तभी एक बेहतर पाठ्यक्रम अनुकूलन होगा, तभी एक बेहतर पाठ्यक्रम की पहुंच विद्यार्थियों तक होगी। पाठ्यक्रम में समाहित जो कंटेंट हैं, जो विषय वस्तु हैं, उनके ज्ञान का जो पहुंच है विद्यार्थियों तक, तब वो जाकर के बेहतर हो पाएगा। कई बार देखते होंगे कि शिक्षक अपने लिए चित्र बना के ले आते हैं। आजकल बहुत सारी यूट्यूब में भी एक्टिविटीज़ होती हैं, आप देखते होंगे बहुत सारे टीचर हैं जो बेहतरीन करते हैं, डांस कर करके पढ़ाते हैं। ये सब क्या है? एडॉप्टेशन है। विद्यार्थियों में मनोरंजन पैदा करते हैं, विद्यार्थियों को सीखने के लिए लालच जगाते हैं, विद्यार्थियों के अंदर जिज्ञासा पैदा होती है। That is the curriculum adaptation. And ऐसे बहुत से कंटेंट हैं जो हम विद्यार्थियों के हिसाब से डिलीवर करें, just like a need based system. आवश्यकता आधारित प्रणाली पूर्णतः करिकुलम एडॉप्टेशन से संबंधित है। स्कॉलास्टिक और नॉन स्कॉलास्टिक जो एक्टिविटीज़ होती हैं, जो शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक एक्टिविटीज़ होती हैं, उन सबको अपनाना चाहिए।
कई बार विद्यार्थियों को आप समझाते रहते हैं कि पेड़ का क्या महत्व होता है, समझ में नहीं आता है, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। जब बहुत ज़्यादा धूप हो, स्कूलों में होते हैं पेड़ पौधे, तो थोड़ी देर धूप में खड़ा कर दीजिए, बच्चों को समझाने की ज़रूरत नहीं, अपने आप जाकर के पेड़ के नीचे खड़े हो जाएंगे और वो तुरंत समझ जाएंगे पेड़ का महत्व क्या है। इसलिए कभी भी विद्यार्थियों के पास विद्यार्थियों की स्थिति के अनुसार, योग्यता के अनुसार, उनकी एज और स्तर के अनुसार हमें एडॉप्टेशन करना चाहिए, तब जाकर के वो बेहतर सीख पाते हैं। तो ये करिकुलम एडॉप्टेशन से संबंधित हमने बातें की। I hope आप कुछ समझे होंगे, कुछ तरीके, कुछ प्रक्रियाएं। इसके अलावा और भी बहुत से कंटेंट होते हैं, बहुत से पॉइंट्स होते हैं, आपको जोड़ सकते हैं। कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिन्हें हम सीखना चाहते हैं लेकिन सीख नहीं पाते क्योंकि वो हमारे अनुसार नहीं होती, मीन्स हमारे अनुकूल नहीं होती, विद्यार्थियों से कट जाता है। शिक्षक का काम क्या है? उसमें कुछ जोड़ घटाव करना, उसमें कुछ एडॉप्टेशन करना, वही से विद्यार्थी सीखता है बेहतर। तो ये करिकुलम एडॉप्टेशन से रिलेटेड आज का वीडियो, I hope आप कुछ समझे होंगे। कमेंट जरूर करिए, अच्छा हो बुरा हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैं भी उससे कुछ सीखूंगा। कुछ आप नए कंटेंट बता सकें कि ये भी किया जा सकता है, बिल्कुल स्वागत है आपका कंटेंट में। कमेंट बॉक्स में भी स्वागत है, आप कमेंट करिए और शेयर भी किया करिए वीडियो। ये व्यवहारिकता भरी चीज़ें बहुत ज़रूरी है हमारे क्लास के लिए, चीज़ों के लिए। जब आप पढ़ाएं तो इन सबको अपनाएं। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।